Dhk Study के यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, एनटीपीसी का जो रिजल्ट है वो 14 जनवरी से ही आना शुरू हो गया था और लगभग सभी जोन का रिजल्ट आ भी गया है। और रिजल्ट आने के बाद छात्रों के बीच काफ़ी असंतोष देखने को मिल रहा है। छात्र इस रिजल्ट से खुश नहीं है। क्यों खुश नहीं है, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग पूरा जानेंगे कि आखिर मामला क्या है, क्यों सारा छात्र इस रिजल्ट का विरोध कर रहे हैं। एनटीपीसी के छात्रों के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। इस वीडियो को आप बिल्कुल अंत तक देखिएगा तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि कैसे धोखा हुआ है छात्रों के साथ। पहली बात तो ये हम लोग कर लें कि ये तो करना ही पड़ेगा रेलवे को कि revised result देना ही पड़ेगा आप लोगों को। रेलवे को revised result देना पड़ेगा, चाहे जो भी हो जाए, रिवाइज रिजल्ट हम लोग लेकर के ही रहेंगे, ठीक है। मामला ये है कि जो railway ntpc का पैंतीस हज़ार कुछ पोस्ट के लिए जो वैकेंसी निकला था उसका सी बी टी 1 एग्ज़ाम होते होते तीन साल हो गया और सी बी टी 1 एग्ज़ाम हुआ भी तो उसके सात महीने के बाद रिजल्ट आया, यानी कि जनवरी 2022 में, अभी परसों रोज़ से रिजल्ट आया, ठीक है। और पहले ये कहा गया था कि जो आपका पैंतीस हज़ार वैकेंसी है एनटीपीसी का, उसके बीस गुना, बीस गुना रिजल्ट आएगा, यानी कि सात लाख टोटल रिजल्ट आएगा, ठीक है। सात लाख रिजल्ट देने का वादा किया गया था रेलवे बोर्ड द्वारा, जबकि जो रिजल्ट दिया गया है वो जैसा कि रेलवे द्वारा कहा जा रहा है कि दस गुना दिया गया है, जबकि ऐसा भी नहीं लग रहा है कि दस गुना भी दिया गया होगा। और दस गुना दिया भी गया है तो जानते हैं क्या हुआ है, दस गुना रिजल्ट, दस गुना रिजल्ट भी जो दिया गया है उसमें यह किया गया है कि एक ही छात्र का हर लेवल में लगभग रिजल्ट दिया गया है। मतलब कि जिस छात्र का नंबर लगभग सत्तर प्लस है और वो ग्रेजुएशन से हैं तो उनका लगभग हर लेवल में रिजल्ट दिया गया है, यानी कि चारों लेवल में उनका रिजल्ट है। तो वो तो ऐसे ही उनका जबकि रिजल्ट होना चाहिए था एक लेवल में और चारों लेवल में रिजल्ट हुआ है, तो तीन लड़कों का यहाँ से वो सीट मार रहे हैं, ठीक है। तीन लड़कों का वो लोग सीट मार दे रहे हैं। और अगर ऐसे देखा जाए लड़कों का, तो जो रिजल्ट आप लोगों का देना था सात लाख, वो रिजल्ट मात्र आया है आप लोगों का कितना, एक लाख पचहत्तर हज़ार के आसपास रिजल्ट आया है, एक लाख पचहत्तर हज़ार। तो जो सात लाख रिजल्ट देना था वो एक लाख पचहत्तर हज़ार आया। यहीं से लड़कों के साथ धोखा होना शुरू हुआ है, ठीक है। हालात ये है कि जिन लड़कों का सत्तर प्लस मार्क्स था, रॉ मार्क्स सत्तर प्लस था, उनका नॉर्मलाइज करके मानिए पाँच सात नंबर बढ़ा भी दिया है, seventy eight, seventy nine, eighty तक भी नंबर है, फिर भी रिजल्ट नहीं हुआ है। मैं बात आईएससी वालों का कर रहा हूँ जो आई इंटर क्वालिफाई थे और उनके लिए ये बात किया जा रहा है। और बीएससी वालों का जो लड़के मानिए ठीक थे उनका तो रिजल्ट हुआ है, और जो लड़के एवरेज थे जिनका रिजल्ट होना चाहिए था सी बी टी वन में, उनका रिजल्ट नहीं हुआ है, बी एस सी वालों का भी। तो ये लड़कों के साथ धोखा हुआ है। पहली बात कि बीस गुना रिजल्ट नहीं दिया गया, दस गुना दिया गया, और दस गुना दिया भी गया तो एक ही लड़के का पांचों लेवल में रिजल्ट दे दिया गया। तो यही सब देखते हुए छात्रों द्वारा कल से ही ट्विटर पे एक ट्रेंड चलाया जा रहा है R R B N T P C scam करके। तो यदि आप लोग ट्विटर यूज कर रहे होंगे तो पहले इस पर ट्वीट कराइए। अभी देखिए 2.02 मिलियन ट्वीट्स हो चुका है, यानी कि 20 लाख प्लस ट्वीट हो गया है इस मामले को लेकर के। तो कहीं ना कहीं ये जो 2 मिलियन ट्वीट्स हुआ है 20 लाख, ये कहीं ना कहीं लड़कों के नाराज़गी को दिखा रहा है। नाराज़ जो भी छात्र हैं एनटीपीसी रिजल्ट से खुश नहीं हैं सीबीटी वन के रिजल्ट से, वो ट्वीट कर रहे हैं। और इसमें उन लड़कों को भी आना चाहिए जिनका रिजल्ट हुआ है, क्योंकि अगर आपके एक ट्वीट से किसी का ज़िंदगी बन जाए तो इससे बेहतर क्या बात हो सकता है, इससे बेहतर आपके लिए क्या बात हो सकता है। आगे हम लोग एक पेपर देखिए, ये जो हिंदुस्तान का पेपर था उसमें एक कटिंग दिया है सुबह सुबह ही। इसमें एक ही परीक्षार्थी का कई पदों पर चयन, लाखों हुए बाहर, ये हेडिंग है, ठीक है, पेपर का। परीक्षा के रिजल्ट का सोशल मीडिया मीडिया पर होगा विरोध, जैसा कि हो भी रहा है ऐसा। तो ये जो मामला है कहीं ना कहीं बहुत गंभीर मामला है, और इसके लिए करना क्या है कि आप लोग अभी ट्वीट कीजिए और फिर भी रिवाइज रिजल्ट नहीं आता है, रिवाइज रिजल्ट के लिए ये सब हो रहा है कि फिर से रिजल्ट जारी किया जाए, फिर से कट ऑफ बनाया जाए, और जो लेवल वाइज रिजल्ट दे दिया गया है शुरुआत में ही, ऐसा नहीं होना चाहिए। सी बी टी टू के बाद लेवल वाइज वाइज रिजल्ट होना चाहिए, जैसा कि नोटिफिकेशन में बोला भी गया था। तो level wise result C B T two के बाद दीजिए, और अभी एक ही कट ऑफ बनाया जाए हर स्टूडेंट के लिए, ताकि उन बच्चों का भी फायदा हो जो सत्तर प्लस स्कोर किए हैं और उनका result N T P C C B T one में होना चाहिए। यानी आप लोगों को क्लियर क्लियर ये बता दिया जा रहा है कि सात लाख रिजल्ट रेलवे को देना ही होगा, रिवाइज रिजल्ट रेलवे को देना ही होगा। और अगर ये ट्वीट के बाद भी रिजल्ट नहीं आता है रिवाइज रिजल्ट, तो हम लोग चक्का जाम भी करेंगे, ठीक है, चक्का जाम भी किया जाएगा। तो ये अन्याय जो रेलवे कर रहा है लड़कों के साथ, ये नहीं सहा जाएगा।